Hello guys, इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं आपको Lava Z series के smartphones की सभी details और specification के बारे में information देने वाला हूँ तो वीडियो का end तक ज़रूर देखेगा क्योंकि वीडियो के end में मैं आपको बताऊंगा कि इन चारो smartphones में से कौन से smartphone आपको खरीदना चाहिए तो Lava ने 7 जनवरी 2021 को चार smartphones लाँच की है Lava Z1, Z2, Z4 और Z6 सबसे पहले बात करते हैं Lava Z1 के बारे में तो Lava Z1 में आपको 5 इंचीस की 480P TFT डिस्प्ले 16 इस्टु 9 आसपर डिशर के साथ देखने को मिलती है यहाँ पर स्क्रीन 852 x 480 के रिजॉलिशन के साथ आती है Lava Z1 के बैक में 5 मेगापिक्सल का रियर कैमरा F2.2 अपर्चर और 5 मेगापिक्सल का ही सेल्फी कैमरा F2.2 अपर्चर के साथ देखने को मिलता है इसमें आपको MediaTek का Helio A20 प्रोसेसर मिलता है जो 12 नैनोमिटर के आर्किटेक्चर वे बना है इसमें 3100 अमेज की बैटरी 5 वर्ट चार्जर के साथ मिलती है सेक्वरेटी के लिए Z1 में पिन पैटन का सपोर्ट मिलता है इसके लाबा इस फोन में Micro USB Port, 3.5 mm headphone jack, 2 SIM Plus SD Card Slot, Bluetooth 5.0, Wi-Fi और GPS का सपोर्ट देखने को मिलता है 2 प्लस 16 GB वाले इस फोन का प्राइज 5,499 रुपीज है और क्योंकि Z1 में 2 GB RAM है इसलिए फोन Android Go Edition और Android 10 के साथ आता है बात करें बाकी फोन्स की तो लाबा Z2, Z4 और Z6 तीनों में 6.5 इंची की HD Plus IPS LCD डिस्प्रेइ 20 to 9 aspect ratio के साथ देखने को मिलती है तीनों में ही 1600 x 720 screen resolution मिलता है लाबा Z2, Z4 और Z6 तीनों में आपको MediaTek का Helio G35 processor मिलता है जो 12 nm के architecture पे बना है तीनों ही फोन्स में आपको 5000 mAh की battery 10 watt charger के साथ मिलती है इक quality के लिए Z2 में आपको केवल face unlock मिलता है जबकि Z4 और Z6 में आपको rear monitor fingerprint scanner और face unlock मिलता है इसके लाबा Z2, Z4 और Z6 तीनों में USB Type-C port, 35 mm headphone jack, 2 SIM plus SD card slot, Bluetooth 5.0, Wi-Fi और GPS का support देखने को मिलता है यहाँ पर लाबा Z2, 2 plus 32 के variant में आता है जिसका price 6,999 रुपीज है जबकि लाबा Z4, 4 plus 64 के variant में आता है जिसका price 8,999 रुपीज है और at last, लाबा Z6, 6 plus 64 के variant में आता है जिसका price 9,999 रुपीज है लाबा Z2 में 2GB RAM की वज़े से Android Go Edition, Android 10 के साथ देखने को मिलता है जबकि लाबा Z4 और Z6 में आपको स्ट्रॉक Android, Android 10 के साथ मिलता है साथी साथ लाबा ने MyZ Initiative शुरू किया है जिसके अंतरगात आप अपनी मन पसंद की स्पैसिफिकेशन वाला स्मार्टफोन लाबा उबाइल से decent price में बनवा सकते हैं साथी साथ आप अपने लाबा फोन की RAM और स्टोरेज को थोड़े से पैसे देकर बढ़वा सकते हैं यदि आपके लाबा फोन में RAM और स्टोरेज कम पढ़ जाती है तो ये दोनों initiative बहुत अच्छे initiative है जो कि कोई और स्मार्टफोन कमपनी अभी तक नहीं दे पाई है फाइनल कंक्लूजन पर आए तो यहाँ पर लाबा Z2 प्राइस के इस आपसे अच्छी specification देता है लाबा Z2 में कमी cable memory variant को लेकर है क्योंकि Z2 में cable 2 प्लस 32 का memory variant मिलता है तो इसमें आपको stock android का experience मिलेगा जिसका प्राइस आपको 7349 रुपीज लगेगा लेकिन लाबा Z2 के 3 प्लस 32 वाले memory variant में fingerprint scanner नहीं है यदि आप लाबा Z2 में 16MP का selfie camera लेंगे तबी आपको fingerprint scanner मिलेगा तो अगर आप लाबा Z2 के 3 प्लस 32 memory variant के साथ 16MP का selfie camera चूज करेंगे तो लाबा Z2 का total price 7849 रुपीज बन जाता है जिसमें 3 प्लस 32 memory variant के साथ stock android का experience और 16MP selfie के साथ fingerprint scanner भी आपको मिल जाएगा तो मेरे opinion में आपको लाबा Z2 के upgraded versions को लेना चाहिए जिनका price 7349 रुपीज और 7849 रुपीज है लाबा Z2 के ये दो upgraded versions प्राइस को justify करने के साथ साथ लाबा Z2 की कम्यों को पूरा भी करते हैं तो ये थी लाबा Z series के smart phones को लेकर news लाबा Z1, Z2, Z4 और Z6 में से आपको कौन सा phone सबसे ज़्यादा पसंद आया आप नीचे comment section में बता सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को like और अपने दोस्तों तक share जरू कर दिजेगा आगे ऐसी technology की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe जरूर कर दिजेगा thanks for watching this video, मिलते हैं हमारे next वीडियो में